hans art group द्वारा गौरैया बचाओ अभियान। hans art group द्वारा गौरैया बचाओ अभियान एक सराहनीय पहल की तरह लगता है। गौरैया छोटे, आकर्षक पक्षी हैं जो हाल के वर्षों में आवास के नुकसान और कृषि पद्धतियों में बदलाव सहित विभिन्न कारकों के कारण जनसंख्या में गिरावट का सामना कर रहे हैं। अभियान का समर्थन करने और गौरैया के संरक्षण में योगदान देने के लिए यहाँ कुछ सामान्य कदम दिए गए हैं जिन पर हंस आर्क समूह या इस तरह के प्रयास में रुचि रखने वाला कोई भी व्यक्ति विचार कर सकता है। जागरूकता बढ़ाएँ। गौरैया की घटती संख्या और उनके संरक्षण के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाकर शुरुआत करें। ये विभिन्न माध्यमों से किया जा सकता है, जैसे जागरूकता अभियान, कार्यशालाएँ आयोजित करना और स्थानीय समुदायों, स्कूलों और कॉलेजों में बातचीत करना। आवास संरक्षण। गौरैया शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों सहित विभिन्न आवासों में पनपती हैं। उपयुक्त घोंसले के स्थान, खाद्य स्रोत और स्वच्छ पानी प्रदान करके पक्षियों के अनुकूल वातावरण बनाने के लिए व्यक्तियों और समुदायों को प्रोत्साहित करें। देशी पौधों को लगाने और बगीचों में कीटनाशकों के प्रयोग से बचने से भी गौरैया को आकर्षित करने में मदद मिल सकती है। नेस्ट बॉक्स स्थापना। गौरैया अक्सर घोंसले के शिकार के लिए मानव निर्मित संरचनाओं पर निर्भर रहती हैं। उपयुक्त स्थानों जैसे पार्कों, बगीचों और खुली जगहों पर गौरैया के घोंसले के बक्से लगाने को बढ़ावा दें। इन बक्सों को प्राकृतिक घोंसले के शिकार स्थलों की नकल करने के लिए डिजाइन किया जाना चाहिए और उन्हें शिकारियों से बचाने के लिए सुरक्षित ऊंचाई पर रखा जाना चाहिए। समर्थन प्राप्त करने और संरक्षण के प्रयासों में सहयोग करने के लिए स्थानीय अधिकारियों के साथ सहयोग करें। स्थानीय सरकारी निकायों, पर्यावरण एजेंसियों और वन्यजीव संगठनों के साथ संलग्न हों। वे संरक्षण कार्यक्रमों को लागू करने में मूल्यवान संसाधन, धन या सहायता प्रदान कर सकते हैं। अनुसंधान और निगरानी। गौरैया की आबादी, उनके आवास और उनकी उत्तरजीविता को प्रभावित करने वाले कारकों पर डेटा एकत्र करने के लिए अनुसंधान और निगरानी परियोजनाओं का संचालन करना। ये जानकारी विशिष्ट संरक्षण आवश्यकताओं की पहचान करने और समय के साथ संरक्षण प्रयासों के प्रभाव को मापने में मदद कर सकती है। समुदाय की भागीदारी। अभियान में स्थानीय समुदायों, स्कूलों और संगठनों को शामिल करें। भागीदारी बढ़ाने और लोगों के बीच स्वामित्व की भावना पैदा करने के लिए bird watching events, bird house building workshop या कम्युनिटी क्लीनअप ड्राइव जैसी स्वयंसेवी गतिविधियों का आयोजन करें। वकालत और नीति। गौरैया संरक्षण का समर्थन करने वाली नीतियों और विनियमों की वकालत करें। इसमें प्राकृतिक आवासों की सुरक्षा, हानिकारक कीटनाशकों पर प्रतिबंध या कमी और शहरी नियोजन में गौरैया संरक्षण के एकीकरण के लिए पैरवी करना शामिल हो सकता है।
शैक्षिक पहल। लोगों को गौरैया, उनके पारिस्थितिक महत्व और उनके संरक्षण में योगदान करने के तरीकों के बारे में शिक्षित करने के लिए शैक्षिक सामग्री, ब्रोशर और ऑनलाइन संसाधन विकसित करें। गौरैया संरक्षण विषयों को अपने पाठ्यक्रम में शामिल करने के लिए स्कूलों के साथ संलग्न हों। याद रखें, ये सामान्य सुझाव हैं और गौरैया बचाओ अभियान के लिए विशिष्ट दृष्टिकोण स्थानीय संदर्भ और उपलब्ध संसाधनों के आधार पर भिन्न हो सकते हैं। सबसे प्रभावी रणनीतियों को लागू करने के लिए पक्षी संरक्षण में विशेषज्ञता रखने वाले विशेषज्ञों और संगठनों के साथ सहयोग करना भी महत्वपूर्ण है।